हेलो दोस्तों, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको WhatsApp में आए दो न्यू अपडेट्स के बारे में बताऊंगा। ये दोनों ही अपडेट्स आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं। तो सबसे पहले आपको स्टेटस वाले सेक्शन में आना है और आपको यहाँ पर किसी का भी स्टेटस प्ले कर लेना है। ऊपर में आपको थ्री डॉट देखने के लिए मिलेंगे, आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको WhatsApp का न्यू अपडेट देखने के लिए मिलेगा रिपोर्ट। आप देख सकते हैं पहले यहाँ पर सिर्फ पांच ही ऑप्शन होते थे, लेकिन अब यहाँ पर WhatsApp ने एक न्यू ऑप्शन को ऐड किया है रिपोर्ट। तो इसका काम क्या है, इसे यूज कैसे करते हैं, इससे होता क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मान लीजिए दोस्तों आप किसी का स्टेटस देख रहे हैं और सामने वाले बंदे ने स्टेटस में कोई 18 प्लस गंदी वीडियो लगा रखी है, कोई 18 प्लस गंदी फोटो लगा रखी है, या फिर सामने वाला कोई फेक न्यूज फैला रहा है। कुल मिला के सामने वाले ने ऐसा स्टेटस लगाया है जो WhatsApp की पॉलिसी का वायलेशन है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप उसके स्टेटस को रिपोर्ट कर देंगे तो दोस्तों आपकी जो रिपोर्ट है वो सेंड हो जाएगी WhatsApp की टीम को, और जिसके भी स्टेटस को आप रिपोर्ट करेंगे तो सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आपने उसके स्टेटस को रिपोर्ट किया है, लेकिन आपकी रिपोर्ट WhatsApp की टीम को सेंड हो जाएगी। फिर WhatsApp उस बंदे के स्टेटस को रिव्यू करेगा और उसको वाकई में लगेगा कि सामने वाले ने WhatsApp की पॉलिसी का वायलेशन किया है, तो हो सकता है कि उस बंदे का जो स्टेटस है, सॉरी उस बंदे का जो WhatsApp अकाउंट है वो बैन हो जाए। ठीक है, तो अगर आप किसी के भी स्टेटस को रिपोर्ट करना चाहते हैं तो आपको यहां पर रिपोर्ट पर क्लिक करना है। एक पॉपअप आएगा, आपको फिर से यहां पर रिपोर्ट पर क्लिक कर देना है, तो जो आपकी रिपोर्ट है वो सेंड हो जाएगी। ठीक है, और यहां पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप भी इस तरह की अगर स्टेटस लगाते हैं, अगर आप भी कोई फालतू की फेक न्यूज फैलाते हैं, कोई 18 प्लस वीडियो फोटो लगाते हैं, तो आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि कोई भी दूसरा WhatsApp यूजर आपके स्टेटस को रिपोर्ट कर सकता है, जिसकी वजह से आपका जो WhatsApp अकाउंट है वो बैन हो सकता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये था WhatsApp का पहला अपडेट। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे अपडेट की। तो आपको जब भी WhatsApp पर कोई मैसेज करता है तो इस तरह से नोटिफिकेशन आता है। तो यहां पर दोस्तों आपको WhatsApp का न्यू अपडेट देखने के लिए मिलेगा म्यूट। आप देख सकते हैं, यानी कि आपको जब भी WhatsApp पर कोई मैसेज आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, तो आप नोटिफिकेशन से ही दोस्तों सामने वाले की चैट को म्यूट कर सकते हैं। जैसे कि यहां पर नोटिफिकेशन आया, मैंने म्यूट पर क्लिक किया तो आप देखेंगे यहां पर म्यूट का जो है पॉपअप ओपन हो चुका है। अब यहीं से दोस्तों मैं आठ घंटे के लिए, एक हफ्ते के लिए और हमेशा के लिए इस बंदे की चैट को म्यूट कर सकता हूं। इसी तरह से अगर आप यहां पर नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करेंगे तो यहां पर भी दोस्तों आपको जो है म्यूट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं मैसेज आया हुआ है। पहले दोस्तों यहां पर सिर्फ दो ही ऑप्शन देखने के लिए मिलते थे, रिप्लाई का और मार्क अस रीड का, लेकिन अब यहां पर तीसरा जो ऑप्शन ऐड हुआ है जो है WhatsApp का न्यू अपडेट। अब आप नोटिफिकेशन से ही किसी की भी चैट को म्यूट कर सकते हैं। तो ये तो दोस्तों WhatsApp के दो न्यू अपडेट। अब ये अपडेट आपको मिलेंगे कैसे, तो इसके लिए दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर में और अपने WhatsApp को अपडेट कर लेना है। अगर आप बीटा यूजर है तो आपको ये अपडेट मिल जाएंगे, अगर आप बीटा यूजर नहीं है तो कुछ दिन आपको वेट कर लेना है, उसके बाद ये अपडेट आपको मिल जाएंगे। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।